घर में हैं लड्डू गोपाल तो इन बातों का रखें विसेज ध्यान भगवान कृष्ण के बाल रोख को लड्डू गोपाल कहते हैं और लड्डू गोपाल को घर में रखने के बहुत सिनियम है लड़ू गोपाल जिस भी घर में प्रवेश करते हैं वह घर उनका हो जाता है इसलिए आप उपने मन से मेरा घर मेरा सब कुछ का भाव त्याग कर लड़ू गोपाल की सेवा में ध्यान लगाना चाहिए लड़ो गोपाल के आते ही परिवार भी उनका हो जाता है इसलिए अब वा भी आपके परिवार के शदस है और उसी तरह उनका लानन पोशन होता है जैसे किसी अन्य सदस से का लड़ो गोपाल की हर जरूरत का ख्याल बिल्कुल वैसे करना होगा जैसे आप अपने बच्चों की जरूरतों का करते हैं हर दिन सुबा लड़ू गोपाल को असनान कराएं असनान करते समय ध्यान रहें कि सर्दियों में गर्म पाने से और गर्मियों में शादा पाने से ही असनान कराएं इसके बाद वस्त्र पहनाते समय भी ध्यान रखें कि सर्दियों में गर्म वस्त्र और गर्मियों में सूती वस्त्र पहनाए खास मौकल के लिए कुछ खास वस्त्र भी लेनी चाहिए ध्यान रहे कि लड्डू गोपाल के वस्त्र भी साफ सुत्रे होने चाहिए वस्त्र पहनाने के बाद आप उन्हें माला मुकुट कुंडलाद पहना कर उनका सिंगार करें जन्माश्टमी जैसे परपर उनका खास सिंगार किया जाता है लड़ू गोपाल को तयार करने के बाद उन्हीं भोग लगाया जाता है जिस तरह परिवार के दूसरे शदश्यों को तीन समय के भोजन के अत्रिक्त सुबा साम का चायनास्ता चाहिए वैसे ही लड़ू गोपाल के भोजन और नास्ते का ध्यान रखें घर में आने वाले कोई भी खाने की वस्त में गोपाल जी का हिस्सा जरूर होना चाहिए इसी तरह उनके लिए बच्चों की तरह खेल खिलोने लेकर आये और उनके साथ खेले सबै सबै पर लड़ू गोपाल को बाहर भुमाने लेकर जाए उनसे बात करें उन्हें लोरी सुना कर सुलाएं और हर दिन उन्हें प्यार से जगाएं एक बात हमेशा याद रखें कि लड़ू गोपाल को भाव से पाया जा सकता इसलिए जो भी करें पूरे मन विश्वास और सची स्रध्धा से करें राधे राधे